VEERGATHA PROJECT 4.0 के अंतर्गत प्रत्येक शालाओं से चार छात्रों के चित्रकला, निबंध या फिर जो कविता है, इन्हें अपलोड करना है माय गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट में। हालाँकि इस संबंध में जो लास्ट डेट थी वो 15 अक्टूबर थी, लेकिन अब इसे बढ़ा दिया गया है। अब आप 21 अक्टूबर 2024 तक छात्रों के जो निबंध हैं या फिर चित्रकला है या फिर कोई कविता है, वो आप माय गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट में अपलोड कर सकते हैं। आइए देखते हैं इसकी पूरी प्रोसेस क्या है। सबसे पहले इसके जो सामान्य निर्देश हैं इसे हम समझ लेते हैं। इसमें कक्षा तीन से बारह तक के जो छात्र हैं वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं और इसके लिए टॉपिक भी दिया गया है। तो आप देखें तो इस संबंध में विस्तृत निर्देश इस वेबसाइट में आपको देखने के लिए मिल जाएँगे। यदि हिंदी में आपको इसे देखना है तो यहाँ से लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं। जैसे आप देखेंगे कि इस संबंध में कब प्रारंभ करना है, लास्ट डेट क्या है, जिला स्तर पर कब इसका आयोजन होना है, इसका मूल्यांकन किस प्रकार से होगा, वो सभी कुछ निर्देश इसमें आपको देखने के लिए मिल जाएँगे। साथ ही इसमें बताया गया है कि राष्ट्रीय स्तर पर कुल 100 विजेताओं का चयन किया जाएगा, जिसमें प्रत्येक विजेता को दस हजार रुपये की नगद राशि पुरस्कार के रूप में दी जाएगी। तो इस प्रकार से निर्देश इसमें दिए गए हैं। जैसे हम देखें तो लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश भोपाल के द्वारा इसका आदेश भी जारी किया गया है, जिसमें विस्तृत निर्देश दिए गए हैं। जैसे सबसे पहले आप इनके जो टॉपिक हैं वो देख सकते हैं कि किस विषय में आप इसमें कंटेंट अपलोड कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त श्रेणी की यदि हम बात करें तो इसमें चार श्रेणी निर्धारित की गई है। जैसे श्रेणी यदि किसी शाला में कक्षा 10 तक के स्कूल हैं, अर्थात कक्षा 1 से 10 तक का संचालन होता है, तब इसमें कैसे आप जो कंटेंट है वो अपलोड करेंगे। जैसे श्रेणी 1 व 2 और 3 में प्रत्येक में एक सर्वश्रेष्ठ प्रस्तुति जो रहेगी वो आप अपलोड करेंगे। श्रेणी 1, 2 और 3 अर्थात कक्षा 3 से 5 में 1, कक्षा 6 से 8 में 1 और कक्षा 9 से 10 में 1, इस प्रकार से तीन जो कंटेंट है वो अपलोड हो गए और एक अतिरिक्त आपको इसमें अपलोड करना होगा। इस प्रकार से विद्यालय द्वारा कुल प्रस्तुत प्रविष्टियाँ चार रहेंगी। तो इस प्रकार से इसमें कंटेंट दिया गया है, श्रेणी बताई गई है कि किस कक्षा के कितने छात्र इसमें आपको कंटेंट अपलोड करना है। आइए देखते हैं कि इसमें जो प्रविष्टि है वो कैसे करें। तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको माय गवर्नमेंट की जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसे सर्च कर लेना है, इसे ओपन करना है, या फिर सिंपल आप गूगल में सर्च कर सकते हैं VEER GATHA PROJECT. जैसे आप सर्च करेंगे तो काफ़ी सारे रिजल्ट आएँगे। इसमें जो पहली वेबसाइट आएगी इसे आपको ओपन कर लेना है। हालाँकि इसकी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी, जिस पर क्लिक करके आप सीधे इस पेज पर आ सकते हैं। अब यहाँ पर आपको अपनी जो एंट्री है उन्हें सबमिट करना होगा, प्रोसेस करना होगा। तो इसके लिए आप देखेंगे कि सबमिट योर एंट्री लिखा हुआ है। जैसे आप इसे ओपन करते हैं तो यहाँ पर सबमिट योर एंट्री का ऑप्शन दिया गया है। सिंपली आपको इसे क्लिक करके ओपन करना है। अब जैसे ही हमने सबमिट योर एंट्री पर क्लिक किया तो हम लॉगिन पेज पर आ चुके हैं, जहां आप दो तरीके से लॉगिन कर सकते हैं, एक तो ओटीपी के थ्रू और दूसरा यदि आपने पूर्व में इस वेबसाइट में अपनी आईडी क्रिएट कर लिया है तब आप अपने यूज़र नेम और पासवर्ड से सीधे लॉगिन भी कर सकते हैं। जैसे पहली ही जो प्रोसेस है इसे हम देख लेते हैं। हम अपना जो मोबाइल नंबर है वो इसमें दर्ज करेंगे और लॉगिन विथ ओटीपी पर क्लिक करेंगे। जैसे हमने अपना मोबाइल नंबर दर्ज कर दिया है और लॉगिन विथ ओटीपी इस ऑप्शन पर जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो थोड़ी प्रोसेस होगी और जो नंबर हमने इसमें फिल किया है उस नंबर पर एक ओटीपी आएगा जिसे आपको अगले पेज में दर्ज करना होगा। आप उक्त जो प्रोसेस है इसे अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं बहुत ही आसानी से, इसमें कोई परेशानी नहीं आएगी। हाँ, थोड़ा सा सर्वर का इशू आ सकता है, वेबसाइट जो है थोड़ी स्लो चल रही है। तो जो ओटीपी आया है वो हमने इसमें फिल कर दिया। इसके उपरांत सिंपली आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम सबमिट पर क्लिक करते हैं थोड़ी प्रोसेस होती है और इसके उपरांत हम माय गवर्नमेंट की जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसमें लॉगिन हो जाएंगे। अब आपको नए पेज में जो पर्सनल डिटेल है वो फिल करना होगा। पर्सनल डिटेल में जैसे टाइप ऑफ स्कूल बोर्ड, यहाँ से स्कूल का जो बोर्ड है वो सेलेक्ट कर लें, क्या सीबीएसई है या फिर नॉन सीबीएसई है, जो भी हो वो सेलेक्ट करें। इसके उपरांत स्कूल का जो नाम है वो आपको यहाँ पर लिखना है। एड्रेस जो स्कूल का है वो फिल कर दें। एड्रेस फिल कर देने के उपरांत आपको स्टेट सेलेक्ट करना होगा, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा और नेम ऑफ द बोर्ड यहाँ से भी आपको स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका स्टेट हो वो सेलेक्ट करें। और इसके पश्चात आपको स्कूल मैनेजमेंट यहाँ से सेलेक्ट करना होगा कि स्कूल किस प्रकार का है, गवर्नमेंट है, प्राइवेट है, जो भी है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लें। इसमें गवर्नमेंट स्कूल के छात्र या फिर प्राइवेट स्कूल के छात्र, किसी भी स्कूल के छात्र अपना पार्टिसिपेट कर सकते हैं। कक्षा तीन से बारह तक के छात्र इसमें पार्टिसिपेट कर पाएंगे। अब हमने स्कूल मैनेजमेंट इसमें सेलेक्ट कर लिया। इसके उपरांत प्रिंसिपल का नाम आपको लिखना है। प्रिंसिपल का नाम लिख देने के पश्चात इनका जो मोबाइल नंबर है वो दर्ज करें और इनका ईमेल आईडी इसमें दर्ज कर दें। इसके उपरांत नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही हमने सबमिट पर क्लिक किया तो आप देख सकते हैं एक नया पेज हमारे सामने आ चुका है। अब यहाँ पर आपको क्लास जो कैटेगरी है वो सेलेक्ट करना होगा। तो जैसे हम तीन से पाँच या फिर छः से आठ के किसी स्टूडेंट का अपलोड कर रहे हैं तो हम यहाँ पर ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हैं और जैसे ही हम सेलेक्ट करते हैं तो आप देखेंगे कि एक नया पेज हमारे सामने आ चुका है, जहां आपको एक्टिविटी जो है वो सेलेक्ट करना होगा कि जो छात्र है वो पोएम इसमें अपलोड कर रहा है, पैराग्राफ है, पेंटिंग है, ड्राइंग है या मल्टीमीडिया प्रेजेंटेशन है, जो भी हो वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लें। जैसे हम जो पेंटिंग है वो अपलोड करना चाह रहे हैं तो यहाँ से ड्राइंग पेंटिंग वाला ऑप्शन हम सेलेक्ट करते हैं और जो चूज़ फाइल है इस पर क्लिक कर दें और जो भी छात्र ने पेंटिंग बनाया है वो आपको इसमें सेलेक्ट करना होगा। जैसे हम एक पेंटिंग छात्र ने बनाया है इसे सेलेक्ट कर लेते हैं और इसे अपलोड कर देंगे। जेपीजी फॉर्मेट में कर सकते हैं, अधिकतम जो है चार एमबी के साइज में आप इसमें अपलोड कर पाएंगे। तो हमने जो फाइल है वो सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पर आपको टॉपिक देना होगा, तो टॉपिक जो भी है वो आप लिख दें। इसके पश्चात जो लैंग्वेज है वो सेलेक्ट करें।
नेम ऑफ स्टूडेंट, छात्र का क्या नाम है वो आपको यहाँ पर लिखना होगा। तो हम छात्र का नाम लिख देते हैं। छात्र का नाम लिख देने के उपरांत अब फादर्स गार्जियन नेम आपको यहाँ पर देना होगा और सिंपली डेट ऑफ बर्थ जो छात्र की है वो दर्ज कर दें। इसके पश्चात छात्र का जो जेंडर है वो आपको सेलेक्ट करना होगा। छात्र किस कक्षा में है वो यहाँ से आपको बताना होगा। तो हम यहाँ से कक्षा सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर जो एरो दिया गया है इससे आप कक्षा का चयन कर सकते हैं। अब total number of student participation from class six to eight, छः से आठ में कितने छात्रों ने पार्टिसिपेट किया है उसकी संख्या आपको यहाँ पर दर्ज करना होगा, लिखना होगा। अब इसमें बताना चाहेंगे, चूंकि हम प्रतियोगिता कराते हैं शाला स्तर पर और उसमें सभी छात्रों की सहभागिता रहती है। इसमें ऐसा नहीं है कि एक छात्र ने सहभागिता किया है तो अन्य छात्र उसे देख नहीं रहे हैं, सभी छात्रों की सहभागिता रहती है। तो आपको अपनी शाला के सभी छात्रों की जो दर संख्या है संबंधित शाला में कक्षा छः से आठ में या फिर जो भी कक्षा का चयन आप कर रहे हैं तो उस शाला के सभी छात्रों की दर संख्या यहाँ पर फिल कर देना है। तो हम यहाँ पर टोटल दर संख्या फिल कर देते हैं और इसके पश्चात सिंपली सबमिट पर क्लिक कर दें। जैसे हम सबमिट पर क्लिक करेंगे तो एक कंफर्मेशन के लिए मैसेज आएगा कि क्या आप इसे आ, आगे प्रोसेस करना चाह रहे हैं, तो आपको सिंपली ओके पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम सबमिट पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं कि पर्टिकुलर जो छात्र है उसकी डिटेल यहाँ पर आ चुकी है। अब यदि आप चाहें तो उसे एडिट भी कर सकते हैं, यदि कोई त्रुटि हो गई है तब एडिट पर क्लिक करके उसे सुधार सकते हैं। अब अगले छात्र की आपको डिटेल इसमें फिल करना है तो फिर से यहाँ से क्लास कैटेगरी जो है वो सेलेक्ट करें और जैसे अभी नेक्स्ट प्रोसेस किया था हमने लास्ट वाली, सेम वैसी प्रोसेस आपको अगले छात्र के लिए करना है। तो इस प्रकार से बहुत ही आसानी से हम माय गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट में जो VEERGATHA प्रोजेक्ट है इसके लिए छात्रों के निबंध, कविता या फिर चित्रकला बहुत ही आसानी से अपलोड कर सकते हैं। तो आशा है जानकारी आप समझ पाए होंगे। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारियों के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।